Hello guys, welcome to tasty food and foodie. आज हम आपके लिए लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी Mushroom मटर की सब्जी। तो फ्रेंड्स, जो बिगनर है और जो टीनेज है उन्हें बनाने में इसे बिल्कुल परेशानी नहीं होगी, क्योंकि ये बहुत ही जल्दी और बिल्कुल आसान तरीके से बनाकर हम इसे रेडी कर लेंगे। तो प्लीज़ फटाफट से channel को सब्सक्राइब कर लें और recipe को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मिक्सिंग जार में डालेंगे प्याज। मैंने 2 से 3 प्याज लिए हैं और थोड़ा सा अदरक लहसुन ज़्यादा लिया है, तो इससे ग्रेवी में जो टेस्ट आएगा बहुत ही बढ़िया लगेगा। और साथ में रफली चॉप कर लिया है टमाटर को, 2 से 3 आप टमाटर भी डाल सकते हो। तो फ्रेंड्स, इसे हम अच्छे से इसका पेस्ट बना लेंगे और ये बहुत ही इजी और बहुत ही टेस्टी सब्जी बन जाएगी। तो फ्रेंड्स, Mushroom को आप इस तरह से कट कर लें, आप अपनी पसंद से भी Mushroom को कट कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, सब्जी खाने में जितनी टेस्टी टेम्पटिंग है और बनाने में बहुत ही आसान है। बहुत ही कम मसालों के साथ और कम तेल के साथ इस सब्जी को बनाएंगे, हेल्थी भी होगी और टेस्टी भी होगी। Mushrooms कट के हमने काट लिए हैं, रेडी है। तो फ्रेंड्स, पैन में डालेंगे तेल। आप कोई भी अपनी पसंद का तेल इसमें यूज़ कर सकते हो। तेल में डालेंगे आधा चम्मच जीरा और तेज़ पत्ता, थोड़ी सी दालचीनी, बड़ी इलायची। तो फ्रेंड्स, आप अपने हिसाब से मसाले इसमें डाल सकते हो। तो इसमें डाल देंगे हमने जो प्यूरी बनाई है वो। तो इसे हम इसे भूनेंगे जब तक ये तेल नहीं छोड़ जाता। बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही पसंद आएगी। तो प्लीज़ फ्रेंड और फैमिली को ज़रूर शेयर कीजिएगा अगर recipe पसंद आए तो। तो हमारा masala अच्छे से भून चुका है। इसमें डालेंगे 1 चम्मच देगी मिर्च और आधा चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। मिर्च जो है आप अपने फ्लेवर और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। 1 चम्मच मैंने इसमें डाला है गरम masala, 1 चम्मच के करीब नमक और आधे चम्मच के करीब हल्दी डाली है। यही मसाले इसमें मैंने डाले हैं। इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे और भून लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये masala जल्दी भुन जाता है। तो जब आपका masala घी छोड़ जाए तब तक इसे भूनते जाइए। सिम आंच पर ही भूने, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर टेस्ट आएगा। तो ये देखिए, तेल छोड़ दिया क्योंकि तेल मैंने इसमें कम यूज़ किया है, आपको मैंने पहले भी बताया है। तो masala हमारा ऑलमोस्ट प्रिपेयर, लेकिन अब हम इसमें पानी डालकर पकाएंगे। तो उसी मिक्सिंग जार में हम पानी डाल लेंगे और इसे पकाएंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसे सिम आंच पर ढककर पकाएंगे तो बहुत ही बढ़िया इसकी खुशबू आएगी और बहुत ही बढ़िया masala बन जाएगा। तो ये देखिए, masala अच्छे से भुन चुका है।
तो अब हम इसमें डाल देंगे हरी मटर। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसमें फ्रेश मटर भी डाल सकते हो और फ्रोज़न मटर भी डाल सकते हो। बस टाइम का थोड़ा सा, अगर आप जल्दी में तो फ्रोज़न मटर यूज़ कर लें, नहीं तो आप इसमें हरी मटर का यूज़ कर लें। तो आप देखिए masala कितना बढ़िया कलर आया हुआ है। तो इसे अच्छे से भून लेंगे कम से कम 3 से 4 मिनट। आप चाहे मीडियम आंच पर या फुल आंच पर इसे अच्छे से भून लें ताकि ये बिल्कुल ड्राई हो जाए। तो फ्रेंड्स, ये अब हम इसमें डाल देंगे पानी। तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा पानी ही डाला है इसमें, इसलिए पानी मैं कम ही डालूंगी। और फिर हम इसे ढककर पकाएंगे। इससे क्या होगा, पानी कम डालने से मटर जो होगा बिल्कुल हरी हरी सी बनेगी। और जब आपकी मटर अच्छे से पक जाए, आप एक बार चेक कर लीजिए, जब अच्छे से पक जाए तभी इसमें Mushroom डालें, क्योंकि Mushroom बहुत ही जल्दी बन जाती है। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लें और 1 से 2 मिनट अच्छे से भून लें फुल आंच पर। तो फ्रेंड्स, इसे हम ढक कर पकाएंगे। तो ये देखिए, इसमें Mushroom ने पानी छोड़ दिया और अच्छे से इसमें पानी भी है, फ्लेवर भी है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इसमें ग्रेवी डालना चाहते हैं तो गर्म कर कर ही पानी डालें तो बहुत ही बढ़िया ग्रेवी बनेगी। लेकिन जब आपकी सब्ज़ी अच्छे से ड्राई हो जाए, भुन जाए, तभी पानी डालें। तो फ्रेंड्स, हमारी सब्ज़ी बन चुकी है। उसमें डालेंगे हम हरी मिर्च कटी हुई, ऑप्शनल है। ऊपर से डालेंगे हरा धनिया, आप चाहें तो कस्तूरी मेथी भी डाल सकते हो। तो हमारी सब्ज़ी बनके रेडी है। तो प्लीज़ फटाफट से channel को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। Thank you for watching.